अस्सलामुअलैकुम students, welcome back to my YouTube channel Tartull education. क्या करें, ऐसे करें, पैराग्राफ करें, ऐसे करें तो कौन से करें, कौन से इम्पोर्टेंट हैं, कौन से पेपर में आने हैं। एक्स्ट्रा करते हैं तो टाइम वेस्ट होता है, अगर एक्स्ट्रा कर लेते हैं तो पेपर के टाइम पर रिवीजन नहीं हो पाती। तो कौन से करें कि पेपर के टाइम तक आसानी से रिवीजन भी हो जाए। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को इसका हल बताने वाली हूँ कि आप लोगों को पेपर के लिए कौन से ऐसे याद करने हैं, कौन से एसेज इंपॉर्टेंट हैं या कौन से पैराग्राफ्स इंपॉर्टेंट हैं, ऐसे करें या पैराग्राफ करें। तो इस वीडियो में मैं कंप्लीट डिटेल के साथ आप लोगों को बताऊंगी। पहले तो मैं आप लोगों को ये बता दूं कि ninth, tenth, eleventh and twelfth class के लिए जो पेयरिंग स्कीम्स थी फॉर ऑल सब्जेक्ट्स की फॉर 2025 के लिए, वो मेरे चैनल पर अपलोडेड हैं। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों को सारी मिल जाएंगी। उनके कंप्लीट होने के बाद मैंने अपने गेस पेपर्स का सेशन अब स्टार्ट कर दिया है। इसमें आप लोगों को एम सी क्यूज़ भी प्रोवाइड किए जाएंगे, जो important M C Qs for 2025 के लिए, गेस पेपर्स भी फॉर ऑल सब्जेक्ट्स के लिए for ninth, tenth, eleventh and twelfth के लिए। स्टूडेंट्स, अभी मैं डिस्कस करती हूँ एसे एंड पैराग्राफ्स। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 15 मार्क्स का जो एसे है वो आप लोगों को पेपर में करना होता है या तो पैराग्राफ करना होता है, इन दोनों में चॉइस होती है। मैंने इस वीडियो में जस्ट एसे प्रोवाइड किए हैं। इसके बाद की जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें पैराग्राफ्स होंगे। तो वीडियो लंबी होने की वजह से मैंने यहाँ पे जस्ट आप लोगों को ऐसे प्रोवाइड किए हैं, अगली वीडियो में पैराग्राफ्स होंगे, आप लोग वो देख लेना। स्टूडेंट्स, पहले तो मैं आप लोगों को ये पेयरिंग स्कीम दिखाती हूँ 10th class English की, जिसमें मैंने क्वेश्चन नंबर 6 यहाँ पे आप लोगों को बताया होगा, आप लोगों को याद होगा, अगर नहीं तो आप लोग इस वीडियो को देख लें, आई बटन में होगी। Essay of 150 to 200 words, paragraph of 100 to 150 words. उस वीडियो में मैंने एक मिस्टेक कर दी थी कि मैंने ना पैराग्राफ में 150 टू 200 वर्ड्स लिख दिए थे, लेकिन ऐसा नहीं है। ऐसे में 150 टू 200 वर्ड्स होते हैं और पैराग्राफ में 100 टू 150 वर्ड्स। तो अभी देखें आप लोग, ऐसे जो है वो आप लोगों के पास 3 होते हैं, पैराग्राफ्स भी 3 ही होते हैं। उनमें से आप लोगों को ऐसे एक करना है या तो पैराग्राफ एक करना है, और दोनों के 15-15 मार्क्स है। इक्वली दोनों चीज़ें हैं, आप लोगों की अपनी चॉइस होगी यहाँ पे कि आप लोग ऐसे कर रहे हैं या आप पैराग्राफ कर रहे हैं। मैं आप लोगों को ऐसे एंड पैराग्राफ्स प्रोवाइड करूँगी, आप लोगों को जो बेस्ट लग रहे होंगे, मीन्स कि जो ईजी लग रहे होंगे आप लोग वही करिएगा। मुश्किल की तरफ हमेशा मत जाइएगा, क्योंकि मुश्किल जो चीज़ होती है उसको करने में हम लोग अपना ही नुकसान करते हैं। तो दोनों में से आप लोगों को जो बेस्ट लग रहा है, या ऐसे करना है या पैराग्राफ करना है, जो भी करना है वो आप लोग करें, और इनमें से एक ही आप लोगों को करना है। हम चलते हैं हमारे गेस पेपर की तरफ वापस। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में या इससे नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को जो ऐसे और पैराग्राफ्स प्रोवाइड कर रही हूँ, आप लोगों ने यही करने हैं। टोटल टेन टेन होंगे और उनमें से मैं आप लोगों को इम्पोर्टेंट भी बताऊँगी।
आप लोग अगर यही करते हैं तो आप लोग 2025 के पेपर में 15 मार्क्स इजीली गेन कर लेंगे। तो आप लोगों ने बस यही ऐसे या पैराग्राफ्स करने हैं और अपना टाइम सेव कर। स्टूडेंट्स, मैं आप लोगों को ऐसे तो बताऊंगी लेकिन उसके साथ मैं ऐसे प्रोवाइड भी करूंगी, मींस के with quotations and 150 to 200 words के दरमियान का ऐसे मैं आप लोगों को प्रोवाइड करूंगी। यहाँ पे हर ऐसे प्रोवाइड होगा। सो फर्स्ट ऐसे है माय हाउस। अब माय हाउस आप लोगों को 150 टू 200 वर्ड्स के दरमियान में यहाँ पे शो हो रहा है। मैंने बहुत ही इजी वर्ड में यहाँ पे आप लोगों को ऐसे प्रोवाइड किया है। इसमें कोटेशंस भी ऐड की हैं। कोटेशंस मैंने चार चार ऐड की हैं। आप लोग यहाँ पे कोई सी तीन करेंगे, सिर्फ ऐसे के अंदर तीन कोटेशंस होनी चाहिए, ज़्यादा नहीं होने चाहिए। उसके अलावा 150 टू 200 वर्ड्स के दरमियान पे यहाँ पे ऐसे आप लोगों को प्रोवाइड है, बहुत ही सिंपल English में। देन सेकंड ऐसे है अ ट्रू मुस्लिम। बेसिकली ऐसे में स्टूडेंट्स के बहुत कम मार्क्स आते हैं, मींस के फुल मार्क्स बहुत कम स्टूडेंट्स लाइक टॉपर्स के आते हैं। एक मेथड होता है ऐसे को राइट करने का, वो मेथड ये है कि ऐसे में हमें कोटेशंस ऐड करनी चाहिए, दो या तीन कोटेशंस। अगर स्टूडेंट्स आप लोग तीन कर लेते हैं सही है, अगर आप लोग तीन नहीं कर रहे मीन्स कि याद करने में भी डिफ़िकल्टी होती है, तो आप लोग दो कर सकते हैं, मिनिमम एक और मैक्सिमम दो। अब जो मैंने हाईलाइट किया है पी बी यू एच, इसको भी आप लोगों ने बोल्ड लिखना है। देन थर्ड ऐसे है आ क्रिकेट मैच। जो मैं ये कोटेशंस बता रही हूँ आप लोगों ने इनको लिखना क्या है, बात ये आती है, आप लोगों ने इनको ब्लू मार्कर से लिखना है, ब्लू कट मार्कर से। बेसिकली ये रेड से मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, लेकिन आप लोगों ने पेपर के अंदर ब्लू मार्कर से लिखना है। बाकी आप लोगों ने ब्लू बॉल पॉइंट से पेपर करना होता है और ब्लू मार्कर से आप लोगों ने ये कोटेशंस लिखनी है। आप लोगों ने ब्लैक पेन या रेड पेन बीच में यूज़ नहीं करना, बस आप लोगों ने पेपर के अंदर blue marker and blue ball point use करना होता है या तो इंक पेन यूज़ करना होता है। नेक्स्ट ऐसे है टेलीविज़न। स्टूडेंट्स इंपॉर्टेंट ऐसे के साथ मैं आप लोगों को जो टिप्स साथ साथ बता रही हूँ या जो चीज़ें साथ साथ बता रही हूँ कि आप लोगों ने अपने माइंड में रखनी है, ये चीज़ें आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोगों ने इनको अपने पेपर्स पर अप्लाई करना है। नेक्स्ट फिफ्थ ऐसे है माय हॉबी। ये ऐसे भी 150 टू 200 के दरमियान विद कोटेशंस आप लोगों के सामने गिवन है। इसमें भी तीन कोटेशंस आप लोग यहाँ पे तीनों करना चाहें तो तीनों कर लें या एक कर लें। देन अगला ऐसे है माय हॉबी। स्टूडेंट्स वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है, लेकिन आप लोगों के लिए बेहतर है कि आप लोग इन चीज़ों को स्टार्टिंग टू एंडिंग तक अच्छे से समझ लें, क्योंकि इनमें आपकी ही बेहतरी है। आप लोग अगर ऐसे करते हैं, जो मैंने चीज़ें बताई हैं इस मेथड से करते हैं, तो आप लोग 15 प्लस मार्क्स गेन कर सकते हैं। 15 प्लस मार्क्स गेन करना कोई मुश्किल बात नहीं है, इजीली इसको स्टूडेंट्स गेन करते हैं। देन नेक्स्ट ऐसे है स्पोर्ट्स एंड गेम्स। और एक इम्पॉर्टेंट बात, आप लोग ऐसे लिखे तो उसको इस तरह से ना लिखिएगा कि उसको तंग तंग करके एक पेज पे ही पूरा कर दिया, ऐसा नहीं करना आप लोगों ने। आप लोगों ने इसको मैक्सिमम टू पेजेस तक लेके जाना है। मैक्सिमम टू एंड हाफ पेजेस का आप लोगों का ऐसे होना चाहिए एंड मिनिमम टू पेजेस का होना चाहिए। इससे आप लोगों के 150 टू 200 वर्ड्स भी कंप्लीट हो जाते हैं, क्योंकि आप लोगों को ऐसे जब लिखना है तो आप लोगों को उसको थोड़ा खुला खुला करके और प्यारा करके लिखना है, ना कि उसको तंग तंग करके लिखना है। नेक्स्ट ऐसे है माय एम्बिशन। और एक इम्पोर्टेंट बात, अगर आप लोग अपना पेपर स्टार्टिंग से बहुत अच्छा अटैम्प्ट करते हैं और लास्ट में आप लोगों का पेपर जो है वो बहुत अच्छा नहीं हुआ, तो इसमें आप लोगों के मार्क्स अच्छे आने के चांसेस हैं, बिकॉज स्टार्टिंग से पेपर अच्छा होना चाहिए, लास्ट से बेशक पेपर इतना अच्छा ना हुआ। पहले मैं ये नेक्स्ट ऐसे डिस्कस कर लूँ, फिर मैं आप लोगों को बताती हूँ। नेक्स्ट ऐसे है आ रेनी डे। ये बात तो आप लोगों ने सुनी होगी ना, first impression is a last impression. तो इससे ही आप लोगों को समझ जाना चाहिए कि फर्स्ट इंप्रेशन अच्छा पड़ेगा तो लास्ट इंप्रेशन भी अच्छा ही रहेगा। बिकॉज अगर पेपर चेक करने वाला स्टार्टिंग से अच्छा पेपर देखेगा तो वो यही सोचेगा ये किसी लाइक बच्चे का पेपर है तो इसने तो बहुत अच्छा पेपर किया होगा, तो वो आगे से इतना अच्छे से नहीं पढ़ेगा, बस उसको लाइटली लाइटली आगे से पढ़ेगा और स्टार्टिंग से उसको अच्छे तरीके से देखेगा। तो इससे आप लोगों के मार्क्स अच्छे आने के चांसेस होते हैं। तो फर्स्ट इंप्रेशन आप लोगों का अच्छा पड़ना चाहिए। नेक्स्ट ऐसे है माई स्कूल। माई स्कूल से रिलेटेड मैं आप लोगों को एक इम्पोर्टेंट बात बता दूं कि आप लोगों के पास ये ऐसे या तो सिंपल वे में पूछा जाएगा माई स्कूल, या तो फर्स्ट डे पूछा जाएगा स्कूल का, या लास्ट डे पूछा जाएगा, या आप लोगों के स्कूल में पार्क से रिलेटेड या बिल्डिंग से रिलेटेड या कैंटीन से रिलेटेड ऐसे पूछा जा सकता है। तो आप लोगों ने सिंपल तो याद करना ही है, वैसे दूसरे जो हैं वो इनमें मिक्सिंग करनी होती है जस्ट, और कुछ नहीं करना होता, एडिंग करनी होती है, तो वो आप लोग इनमें एडिंग कर लीजिएगा उस हिसाब से। बाकी हम चलते हैं नेक्स्ट ऐसे की तरफ। ये लास्ट ऐसे है हेल्थ। स्टूडेंट्स, ये जो ऐसे है ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं था, फिर भी मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया। आप लोग याद करना चाहें तो कर सकते हैं। आप लोग इन सब की स्क्रीनशॉट लेके इनको याद कर सकते हैं, या फिर आप लोग इनके नोट्स बना लें, इनको अपने रजिस्टर में लिख लें और उससे इजीली रिवीजन हो जाती है, क्योंकि लिखा हुआ सबक बहुत जल्दी याद होता है और वो याद रहता है लंबे अरसे के लिए। तो मैंने आप लोगों के साथ ऐसे डिस्कस कर लिए हैं। अगर आप लोग ये सारे कर लेते हैं तो बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आप लोग ये सारा नहीं करना चाहते तो आप लोग फोर वाला और टेन वाला छोड़ सकते हैं, बाकी आप लोगों ने सारे करने हैं।